Welcome back to channel student. तो आज हम लोग करने वाले हैं class 9th का model paper science का सेट 2। ठीक है, सेट 1 का वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं, तो वीडियो का एंड स्क्रीन पे आपको पूरा मेरा वीडियो का नाइन्थ क्लास का मॉडल सेट का आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहाँ पे जा कर के देख लीजिएगा। ठीक है, बाकी आई बटन पे भी हम इसका दे देंगे, वहाँ से भी देख सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं क्या क्या है, किस किस टाइप का क्वेश्चन है सेट 2 में। सेट 2 में फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि शक्ति का एसआई मात्रक लिखें और तथा उसे परिभाषित करें। तो देखिए शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, वॉट होता है। और परिभाषित करना चाहते हैं तो आप वन वर्ड में लिख सकते हैं, कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। ठीक है, एक आदमी जितना कार्य कर सकता है उसी की दर को शक्ति कहते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है आवृत्ति को परिभाषित करें तथा इसका एसआई मात्रक लिखिए। तो आवृत्ति तो किसी वस्तु में एक सेकेंड में जितना कंपन होता है उस उन कंपनों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं। ठीक है, यानी एक सेकंड में जितना कंपन होगा वही आवृत्ति होता है और आवृत्ति का एसआई मात्रक एच जेड होता है। ठीक है, हर्ट्ज मतलब कहते हैं उसको। अब आ जाइए थर्ड नंबर, अब अवगाद्रो संख्या का मान क्या होता है। देखिए सेट 1 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन दूसरे टाइप से पूछा गया था, 1 मोल बराबर कितना होता है ना। तो देखिए अवगाद्रो संख्या six point zero two two into ten to the power twenty three. ठीक है, अब फिर मोलर द्रव्यमान से आप क्या समझते हैं, तो देखिए किसी पदार्थ के एक मोल के द्रव्यमान को उसका मोलर द्रव्यमान कहा जा कहते हैं। ठीक है, एक मोल द्रव्यमान को मोलर द्रव्यमान कहते हैं और इसे एम से प्रदर्शित किया जाता है। अब आ जाइए फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, केनाल किरण क्या है। तो केनाल किरण तो एनोड से उत्पन्न होने वाली धन आवेशित किरणें केनाल किरणें कहलाती है। इनमें किरण इन किरणों की खोज जो सन 1886 में गोल्डस्टीन ने की थी। ये भी याद रखिएगा, कोई भरोसा नहीं, नेक्स्ट टाइम में आपसे पूछ दिया जाए, एग्जाम में ऐसा पूछ दिया जाए कि केनाल किरणें की खोज किसने की थी या कब की थी, तो इसको भी याद रखिएगा। अब आ जाइए दो संक्रामक रोग का नाम लिखना है, तो दो संक्रामक रोग, एक चेचक और एक कोरोना लिख सकते हैं, और भी अगर आपके दिमाग में है तो वो भी लिख सकते हैं। सेवन नंबर में देखिए एक स्वस्थ व्यक्ति किसे कहा जाएगा, तो स्वस्थ व्यक्ति उसे कहा जाता है जो मानसिक और शारीरिक और सामाजिक हर तरह से वो स्वस्थ हो, उसे स्वस्थ व्यक्ति कहते हैं। उसके बाद देखिए है सेक्शन बी में 5 प्रश्नों का उत्तर करना है, किन्हीं 5 का 3 मार्क्स का है प्रत्येक क्वेश्चन। तो क्वेश्चन देखिए ये है कि गतिज ऊर्जा को परिभाषित कीजिए, उन कारकों को का उल्लेख कीजिए जिन पर किसी पिंड की गतिज ऊर्जा निर्भर करती है। तो देखिए गतिज ऊर्जा, तो किसी वस्तु की गति के कारण उसमें उपस्थित ऊर्जा को गतिज ऊर्जा कहते हैं। ठीक है, कोई वस्तु गति करेगा तो उससे जो ऊर्जा होगा वही गतिज ऊर्जा होता है। तो इस किस कारक पर निर्भर करता है, तो गतिज ऊर्जा का दो कारक होता है, पहले तो वस्तु का गति और दूसरा वस्तु का द्रव्यमान। ठीक है, वस्तु का द्रव्यमान जितना रहेगा और गति रहेगा उसी को दोनों को मिलकर के गतिज ऊर्जा बनता है। ठीक है, नाइन देखिए, अनुदैर्ध्य तरंग और अनुप्रस्थ तरंग जो है उसको परिभाषित करना है। तो पहले देखिए अनुदैर्ध्य को लिख लेते हैं। अनुदैर्ध्य तरंग जब किसी माध्यम में यांत्रिक तरंगें संचरित होती है जो माध्यम के कण तरंग के चलने की दिशा के समानांतर कंपन करती है, तब इस प्रकार की तरंग को अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं, ठीक है। और अनुप्रस्थ तरंग जब किसी माध्यम में यांत्रिक तरंगें संचरित होती है तो माध्यम के कण तरंग के चलने की दिशा के लंबवत कंपन करती है। ये देखिए ऊपर वाला है लैटिट्यूडनल, मतलब इस तरह से कंपन करेगा, ये अनुदैर्ध्य होता है, और अनुप्रस्थ जो है इस तरह से कंपन करता है, लंबवत, है ना। बस यही आपको सिंपली दो समझना है, तो उन्हें अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं। फिर मोल में बदलने के लिए कुछ क्वेश्चन दिया गया। देखिए पहला क्वेश्चन था 12 ग्राम ऑक्सीजन को मोल में बदलना था और फिर ब-, 22 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड को। तो देखिए मैंने बदला है 12 ग्राम ऑक्सीजन को, है ना। तो ऑक्सीजन का O2 होता है, ये पता होना चाहिए आपको, O2 कहते हैं ऑक्सीजन, तो O हो गया 2 और उसके बाद इसका जो 2 है तो 16, अच्छा एक मिनट सॉरी, मतलब ऑक्सीजन का जो परमाणु संख्या 16 होता है और ये जो 2 है लिख दिया यहाँ पे, तो दो गुना सोलह बत्तीस यूनिट हो जाएगा। अब मोल दिया हुआ है, मतलब मोल दिया हुआ बोल रहे हैं, मोल में बदलना है ना आपको। तो देखिए मोल बराबर क्या होता है, दिया हुआ मोल, दिया हुआ द्रव्यमान बटा मोलर द्रव्यमान, यानी ये भी कह सकते हैं आप, अ, small M divided by capital M, है ना, small M divided by capital M. तो देखिए दिया हुआ द्रव्यमान कितना है, क्वेश्चन में 12 दिया रखा था और मोलर द्रव्यमान मेरा 32 आया तो 32 हुआ। तो हम जब इसको डिवाइड किए तो देखिए आ गया तीन बटा आठ, यानी डेसिमल में चेंज कीजिएगा तो ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन मोल आ जाएगा। उसी तरह कार्बन डाइऑक्साइड का भी करना है, सी ओ टू है देखिए, तो कार्बन डाइऑक्साइड का देखिए कार्बन का 12 हो जाएगा प्लस 2 है तो यहाँ 2 लिख दिया और ऑक्सीजन का 16 हो जाएगा। तो इसको जब सॉल्व किए तो 44 आ गया, सोलह दूनी बत्तीस और बारह चौवालीस, ठीक है। तो ये इसका निकल गया आपका मोलर द्रव्यमान। अब देखिए वही फॉर्मूला, मोल बराबर छोटा एम बाय एम, तो कितना दिया हुआ है, द्रि-, दिया हुआ द्रव्यमान 22 है और अभी जो हम लोग मोलर द्रव्यमान निकाले वो 44 है, तो बाईस बटा चौवालीस किए तो वन बाई टू आया, यानी ज़ीरो पॉइंट फाइव मोल हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मो-, दस मोल, दस मोल जल का द्रव्यमान ज्ञात करना है, ठीक है। अब इस बार द्रव्यमान ज्ञात करना है, उस वक्त मोल ज्ञात करना था। तो देखिए 10 मोल जल का द्रव्यमान, तो जल को हम लोग क्या लिखते हैं, एच टू ओ लिखते हैं, है ना, एच टू ओ। उसके बाद देखिए एक मोल जल का कितना द्रव्यमान होगा पहले वो देख लेते हैं। तो हाइड्रोजन देखिए 1 होता है हाइड्रोजन का 1 और इंटू टू कर दिए क्योंकि यहाँ 2 लिखे हैं, और प्लस ऑक्सीजन का 16, तो 16 देखिए दो एकम दो और सोलह दो अट्ठारह, अट्ठारह ग्राम हो जाएगा एक मोल, है ना। एक मोल जल का द्रव्यमान 18 ग्राम निकलेगा, तो 10 मोल यानी 10 से गुना कर दिए तो 180 ग्राम, ठीक है।
बारह नंबर क्वेश्चन है, उदाहरण के साथ परिभाषित करें क्या? संयोजकता पहले परिभाषित करना है, फिर समभारिक को भी परिभाषित करना है। तो संयोजकता देखिए क्या होता है, किसी भी परमाणु की इलेक्ट्रॉन ग्रहण या त्याग करने की क्षमता को संयोजकता कहते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता या त्याग करने की क्षमता को कहते हैं हम लोग संयोजकता। अब देखिए जैसे हाइड्रोजन के बाहरी कक्ष में एक इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है, तो रासायनिक अभिक्रिया में वह एक इलेक्ट्रॉन का त्याग कर देता है, इसलिए इसकी संयोजकता एक होती है, हाइड्रोजन की संयोजकता एक होती है। फिर उसी तरह समभारिक, समभारिक क्या होता है, तो वे परमाणु जिनकी द्रव्यमान संख्या समान तथा परमाणु क्रमांक भिन्न होते हैं एक दूसरे के समभारिक कहलाते हैं, ठीक है। यानी जो है पर क्या बोलेंगे, सॉरी, परमाणु द्रव्यमान है ना, परमाणु द्रव्यमान समान होना चाहिए, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए देख सकते हैं, ऑर्गन तथा कैल्शियम परमाणु के द्रव्यमान संख्या 40 होती है, किंतु ऑर्गन का परमाणु क्रमांक जो होता है वो होता है 18 तथा कैल्शियम का परमाणु क्रमांक 20 होता है। इस प्रकार यह दोनों परमाणु एक दूसरे के समभारिक हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन में देख लीजिए, टीकाकरण क्यों आवश्यक है। तो आप लोग तो सब वैक्सीन ले ही लिए होंगे, कोविड का वैक्सीन लग ही गया आप लोगों को, तो आप लोगों को पता ही होगा कि टीकाकरण क्यों आवश्यक है। तो चलिए फिर भी देख लीजिए, हमारे शरीर में किसी बीमारी के प्रति लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए जो दवा दी जाती है उसे ही टीका या वह वैक्सीन कहते हैं। तो वैक्सीन को किसी भी रूप में हमारे शरीर में भेजा जा सकता है। हो सकता है कि यह दवा आपको खिलाई जाए, पिलाई जाए या इंजेक्शन के माध्यम से इसे आपके शरीर में डाली जाए। तो आप मुझे कमेंट करेंगे पिलाया जाने वाला एक वैक्सीन कौन सा है जो बचपन में पिलाया जाता है, सब कोई को छः साल की उम्र तक को बच्चों को पिलाया जाता है। तो पिलाया जाने वाला वैक्सीन का नाम कमेंट करेंगे। इस प्रकार हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए टीकाकरण आवश्यक है, ठीक है। अब आ जाइए नेक्स्ट, नाइट्रोजन स्थिरीकरण क्या है। तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण देखिए, वायुमंडल की मुक्त नाइट्रोजन को पादपों के अवशोषण योग्य नाइट्रोजन यौगिकों में बदलने की क्रिया को नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहते हैं, ठीक है। और यह प्रक्रिया किसके द्वारा होता है, राइजोबियम जीवाणु के द्वारा होता है, ठीक है, याद रखिएगा। अब आ जाइए सेक्शन सी में, आपको करना है एनी थ्री, तीन क्वेश्चन का पाँच पाँच मार्क्स का क्वेश्चन है। देखिए बड़ा बड़ा क्वेश्चन रहेगा, इसको गौर से देखिएगा, इसी को इसी को तो छोड़ना नहीं है, हालांकि क्वेश्चन तो आपको कोई नहीं छोड़ना है। आइए क्वेश्चन की पंद्रह यांत्रिक ऊर्जा क्या है, एक मिनट सॉरी, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है ना, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हम भी सोच रहे हैं पंद्रह यांत्रिक ऊर्जा क्या है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन ये पूछा गया है आपसे, यांत्रिक ऊर्जा क्या है, इसके दो प्रकार क्या हैं, और 15 केजी द्रव्यमान की एक वस्तु 4 मीटर पर सेकंड के एक समान वेग से गतिशील है, तो वस्तु की गतिज ऊर्जा कितनी होगी। ठीक है, ये भी निकलना है। इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे तो देखिए सबसे पहले यांत्रिक ऊर्जा क्या है, तो कार्य करने के लिए किसी वस्तु में उपस्थित गतिज ऊर्जा व स्थितिज ऊर्जा के योग को यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। ठीक है, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा दोनों के योग को यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। अब ये कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के, पहला तो गतिज ऊर्जा और दूसरा स्थितिज ऊर्जा। देखिए क्वेश्चन में ही आपका आंसर है। अब आ जाइए, मतलब इसका डिफिनेशन में ही आपका प्रकार भी मिल गया। अब क्वेश्चन ये पूछा कि 15 केजी द्रव्यमान है और 4 मीटर प्रति सेकंड के एक समान वेग से गतिशील है, तब गतिज ऊर्जा निकालना है। गतिज ऊर्जा का इंग्लिश काइनेटिक एनर्जी होता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे एक फॉर्मूला छोटा सा लिखे हैं और सॉल्व किए हैं। काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू क्या होता है, one by two, one by two M V का स्क्वायर है ना। अब इसको सॉल्व कीजिएगा तो वन बाई टू का तो वन बाई टू रहेगा ही, एम वी, एम जो है मेरा फिफ्टीन है, पंद्रह दिया हुआ है, और भी जो है कितना है, चार है, तो चार का स्क्वायर हो जाएगा। तो देखिए सॉल्व किए हैं, एक बट्टा दो गुने पंद्रह, चार का स्क्वायर किए हैं तो चार चौके सोलह हो जाएगा। फिर आप इसको यहाँ से कर सकते हैं, देख लीजिए एक बट्टा दो गुने पंद्रह गुने सोलह काट सकते, दो एकम दो, दो अठी सोलह, तो आठ और पंद्रह, पंद्रह अठे एक सौ बीस हो जाएगा, तो एक सौ बीस जूल इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए सोलह नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि सामान्य मनुष्य के कानों के लिए श्रव्यता परास क्या है। किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति सौ हर्ट्ज है, एक मिनट में यह कितनी बार कंपन करेगा। ठीक है, तो देखिए सामान्य मनुष्य के, के कार्य के लिए जो है श्राव्य परास जो है ट्वेंटी हर्ट्ज या दो हाँ, बीस हज़ार हर्ट्ज तक है। ठीक है, आवृत्ति जो होता है सौ हर्ट्ज का होता है। अब देखिए सौ कंपन प्रति सेकंड करता है, एक सेकंड में वो सौ बार कंपन करता है, ये याद रखना है आपको। तो एक मिनट में कितना कंपन करेगा, यही क्वेश्चन पूछा था ना। सौ हर्ट्ज है आवृत्ति, आवृत्ति दे दिया है सौ हर्ट्ज, यानी एक सेकंड में सौ बार कंपन कर रहा है, तो एक मिनट में कितना करेगा, तो साठ से गुना कर दिए तो साठ हज़ार, यानी साठ हज़ार बार कंपन करेगा। अब आ जाइए सत्रह नंबर क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के गुणों की तुलना करना है। ठीक है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन सबका गुण का ही तुलना करना है। तो देखिए पहले इलेक्ट्रॉन का देख लेते हैं। तो इलेक्ट्रॉन क्या है, इलेक्ट्रॉन पर ऋण आवेशित होता है, और दूसरा पॉइंट कि इलेक्ट्रॉन जो है नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता है, है ना। आप पढ़े होंगे बीच में क्या होता है, P plus N, proton plus neutron, है ना, और बाहर में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है। तो ये नाभ पी प्लस एन क्या है, मेरा नाभिक है, और ये बाहर चक्कर लगाता है। इलेक्ट्रॉन जो होता है माइनस चार्ज होता है, ये भी याद रखिएगा। और प्रोटॉन जो है आपका पॉजिटिव चार्ज यानी प्लस चार्ज होता है प्रोटॉन का।
तो इन्हें छोटी ई से प्रदर्शित करते हैं, यहाँ हो गया। अब प्रोटॉन के बारे में, तो प्रोटॉन क्या है, धनावेशित होता है और प्रोटॉन के नाभिक, प्रोटॉन जो है नाभिक में स्थित होता है और प्रोटॉन को बड़ा कैपिटल पी से प्रदर्शित करते हैं। अब आ जाइए न्यूट्रॉन के बारे में, तो न्यूट्रॉन क्या होता है, न्यूट्रॉन पे कोई आवेश नहीं होता है और न्यूट्रॉन भी नाभिक में स्थित होता है प्रोटॉन के साथ, ठीक है, और इन्हें एन से प्रदर्शित करते हैं, स्मॉल एन, ये याद रखिएगा, पी प्लस एन, ये हो गया आपका नाभि, प्रोटॉन प्लस इलेक्ट्रो न्यूट्रॉन, और बाहर में हो जाएगा, एक मिनट कुछ मिस्टेक बोले क्या, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन और बाहर में आपका हो जाएगा इलेक्ट्रॉन। अब क्वेश्चन बी देखिए क्या बोला था इसी में कि हाइड्रोजन के समस्थानिक एच, डी एवं टी के लिए प्रत्येक में पाए जाने वाले तीन अवपरमाणुक कणों को सारणीबद्ध कीजिए, ठीक है, सारणीबद्ध करना है तो देखिए थोड़ा जूम कर देते हैं। देखिए पहला हाइड्रोजन का जब एक रहता है तो उसे कहते हैं प्रोटियम, ठीक है, इसमें प्रोटॉन का संख्या एक होता है, इलेक्ट्रॉन का भी संख्या एक होता है, लेकिन न्यूट्रॉन ज़ीरो होता है। फिर जो ड्यूट्रियम होता है इसमें हाइड्रोजन दो और वन होता है, ठीक है, इसमें प्रोटॉन का संख्या एक होता है, इलेक्ट्रॉन का संख्या एक होता है और न्यूट्रॉन भी एक होता है। अब तीसरा आ जाइए tritium, tritium three H one हो जाएगा, तो इसमें प्रोटॉन एक होता है, इलेक्ट्रॉन एक होता है और न्यूट्रॉन दो होता है, ठीक है। यही सारणी है, आप इसको याद कर लीजिएगा, याद छोटा सा चीज़ ही है, याद हो जाएगा, ध्यान में रखिएगा, बस हो जाएगा। अब आ जाइए नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या है, मृदा निर्माण की जो है प्रक्रिया का विस्तृत रूप से व्याख्या करना है, चर्चा करना है, मृदा निर्माण का पूरा प्रक्रिया को बताना है। तो देखिए आंसर लिख सकते हैं आप, पॉइंट वाइज ही लिख दीजिएगा। तो मृदा का निर्माण निम्नलिखित प्रकार से होता है। पहला पॉइंट, सूर्य पत्थर को गर्म करता है जिससे वे प्रसारित हो जाते हैं। रात के समय पत्थर सिकुड़ जाते हैं, इससे उसमें दरार पड़ जाती है और वह टूट जाता है, ठीक है। तो दिन में गर्मी से वो फैलता है और रात में ठंडा से सिकुड़ता है, इस तरह से दरार आने लगता है। अब दरार आएगा तो जल क्या होगा, जल सूर्य के ताप से बनी दरार में पानी भर जाता है। अच्छा जल नहीं, जब होना चाहिए यहाँ पे, जब हो जाएगा, जब कर लीजिएगा। जब सूर्य के ताप से बनी दरार में पानी भर जाता है, जो यदि जमा जम जाता है तो वह दरार को चौड़ा कर देता है और बहता हुआ हुआ वह मतलब हुआ वह जमा हुआ पानी पत्थर को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है। उसके अलावा तेज गति से बहती पानी पत्थर के टुकड़ों को बहा ले जाती है, जिससे आपस में टकरा कर टूट कर और छोटे हो जाते। इस प्रकार मिट्टी अपना मूल पत्थर के स्थान से काफ़ी दूर पाई जाती है, ठीक है। फिर एक पॉइंट लिख सकते हैं। फिर हवा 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 से पत्थर टुकड़े आपस में टकरा कर और भी छोटे टुकड़ों में बढ़ जाते हैं। फिर जीव जंतु जो है वो भी मिट्टी के बनने की प्रक्रिया को प्रभावित करती है। कैसे देखिए, लाइकेन जो है, लाइकेन पत्थरों की सतह पर उगते हैं जो पत्थर को चूर्ण के रूप में परिवर्तित कर देते हैं और मिट्टी के परत का निर्माण करते हैं। ठीक है, सिंपल प्रोसेस में चलना है तो आप इतना ही समझिए। पत्थर होता है, धूप के कारण वो गर्म हो जाता है तो वो फैलता है, ठंडा कारण सिकुड़ जाता है, फिर बारिश उरिश होता है या नदी का पानी से इसमें जो पानी पड़ता है तो ये फूल मतलब दरार में पानी घुस जाता है और ये फूट जाता है, टूट जाता है। टूटते हुए हवा के कारण और पानी के कारण बहता बहता ये रगड़ाते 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 जा कर के आपका मिट्टी का रूप ले लेता है। ठीक है, तो ये अपना जो है मूल पत्थर से जो चट्टान जहाँ पे है उससे थोड़ा दूर ही रहता है, दूर हो ही जाता है। अब देखिए संक्रमण के कारक एवं उससे बचाव के उपाय को लिखिए। तो संक्रमण का क्या-क्या कारण हो सकता है? तो देखिए पहला कारण, वायु द्वारा छींकने व खांसने से रोगाणु वायु में आ जाते हैं तथा स्वस्थ व्यक्ति में चले जाते हैं। ठीक है, आप इसको सीधा रख सकते हैं, कोरोना को भी ध्यान में रखते हुए इसका आंसर लिख सकते हैं, वो भी एक संक्रामक रोग है। फिर देखिए जल द्वारा प्रदूषित व संक्रमित पानी पीने से रोगाणु हमारे शरीर में चल जाते हैं। फिर जो एक कुछ है संक्रामक रोग जैसे लैंगिक संपर्क, कुछ बीमारियां जैसे एड्स संक्रमित व्यक्ति के साथ लैंगिक संपर्क करने से फैलता है। ठीक है, उसके बाद कुछ जीव जंतु भी हैं जैसे मादा इन्फ्लुएंजा मच्छर भी रोगवाहिका का काम करती है। ये सबसे संक्रामक रोग फैलता है। अब उपाय क्या है? तो संक्रामक रोग से बचना है तो सीधा है, संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में नहीं आना चाहिए। दूसरा, संक्रमण से बचने के लिए उचित टीका भी ले लेना चाहिए। ठीक है, अभी तो बहुत सारा संक्रमण से बचने के लिए टीका होता है तो उस टीका को लगवा लेना चाहिए। और तीसरा, संक्रमित व्यक्ति द्वारा प्रयोग की गई चीज़ों को प्रयोग में नहीं लाना चाहिए। ठीक है, ये तीन पॉइंट आप लिख सकते हैं जिससे जो संक्रमण का बचाव का उपाय से संबंधित है। ठीक है, तो हमको लगता है हाँ साइंस हम लोगों का सेट टू भी कंप्लीट हो गया है। बस आप लोगों को वही काम करना है, फ्रेंड लोगों के पास वीडियो को शेयर ज़रूर करें, क्योंकि अकेले अकेले फ़ायदा मत उठाइए, फ्रेंड लोगों को भी थोड़ा हेल्प होने दीजिए, मिलने दीजिए, तो उन लोगों को भी शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।